हेलो स्टूडेंट्स, मैं अंशु आपकी हिंदी टीचर। आज हम लोग क्लास फोर का चैप्टर ट्वेल्व सुनीता की पहिया कुर्सी पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे, समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं। दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। कहानी से, यानी कि हेडिंग है कहानी से। सुनीता को सब लोग गौर से क्यों देख रहे थे? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, सुनीता को सब लोग गौर से इसलिए देख रहे थे क्योंकि वह पहिया कुर्सी पर बैठकर अकेले सड़क पर जा रही थी, क्योंकि वो चल फिर नहीं चलती थी और वो जो पहिया कुर्सी यानी कि जिसको हम व्हील चेयर भी कहते हैं उस पर बैठकर जा रही थी, इसलिए उसको सब लोग गौर से देख रहे थे। हमारा अगला प्रश्न है, सुनीता को दुकानदार का व्यवहार क्यों बुरा लगा? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, दुकानदार ने सुनीता को चीनी की थैली पकड़ने के लायक नहीं समझा। उसे लगा कि वह शारीरिक रूप से कोई काम करने में अक्षम है, इसलिए उसने चीनी की थैली उसकी गोद में डाल दी। उसकी ऐसा व्यवहार सुनीता को बुरा लगा क्योंकि दुकानदार की सोच के विपरीत वह अपना सामान स्वयं ले सकती थी, यानी कि वो चीनी की थैली खुद ले सकती थी, लेकिन वो समझा कि यह नहीं ले सकती है तो उसकी गोद में पकड़ा दिया। अब हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे। जैसा कि हेडिंग है मज़ेदार, तो सुनीता को सड़क की ज़िंदगी देखने में मज़ा आता है। तुम्हारे विचार से सुनीता को सड़क देखना अच्छा क्यों लगता होगा, जैसे प्रश्न पूछ रहा है। तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, सुनीता को सड़क देखना अच्छा इसलिए अच्छा लगता होगा क्योंकि वह अपने पैरों से चलने फिरने में असमर्थ थी, इस वजह से उसे बाहर निकलने का मौका बहुत कम मिलता था और जब कभी उसे ऐसा मौका मिल गया वह सड़क के चहल पहल को देखकर बहुत खुश हो जाती, यानी कि उसको जब भी कभी जाने का मौका मिलता तो वो बहुत खुश हो जाती है, हो जाती थी। अपने घर के आसपास की सड़क को ध्यान से देखो और बताओ तुम्हें क्या-क्या चीज़ें नज़र आती है। और इसी में दूसरा प्रश्न, लोग क्या-क्या करते हुए नज़र आते हैं। तो पहले का हम लोग उत्तर लिखेंगे, जैसा कि प्रश्न है, अपने घर के आसपास की सड़क को ध्यान से देखो और बताओ तुम्हें क्या-क्या चीज़ें नज़र आती है। तो हमें क्या नज़र आती हैं? सड़क पर चलते लोग, सब्जियां, फलों के ठेले, साइकिल पर सवार, ताला चाबी बनाने वाले, स्कूटर, बाइक आदि चीज़ें हमें नज़र आती है। इसी के अंदर दूसरा प्रश्न था, लोग आ, लोग क्या-क्या करते हुए नज़र आते हैं। तो इसका उत्तर होगा, लोग सड़क पर चलते हुए, बातें करते हुए, स्कूटर, रिक्शा, बाइक आदि चलाते हुए नज़र आते हैं। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जैसा कि हेडिंग से ही आप लोग देख रहे होंगे, मनाही। यहाँ पर मनाही, तो फरीदा की माँ ने कहा, इस तरह के सवाल नहीं पूछने चाहिए। फरीदा पहिया कुर्सी के बारे में जानना चाहती थी, पर वह, पर उसकी माँ ने रोक दिया। तो इसके अंदर प्रश्न है, माँ ने फरीदा को क्यों रोक दिया होगा? दूसरा प्रश्न है, क्या फरीदा को पहिया कुर्सी के बारे में नहीं पूछना चाहिए था? तुम्हें क्या लगता है? इसी के अंदर तीसरा प्रश्न है, क्या तुम्हें भी कोई काम करने या कोई बात करने से मना किया जाता है? कौन मना करता है, कब मना करता है? तो हम लोग पहले प्रश्न का पहले उत्तर लिखेंगे, माँ ने फरीदा को क्यों रोक दिया होगा? तो इसका उत्तर लिखेंगे, माँ ने फरीदा को इसलिए रोक दिया होगा क्योंकि उनके विचार में किसी अपंग व्यक्ति से ऐसा सवाल करना उसके दिल को तकलीफ पहुंचाना है। अब हमारा दूसरा प्रश्न है, क्या फरीदा को पहिया कुर्सी के बारे में नहीं पूछना चाहिए था? तुम्हें क्या लगता है? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, फरीदा बहुत छोटी थी, उसे क्या पता कि ऐसा सवाल उसे पूछना चाहिए या नहीं। हाँ, अगर उसने पूछ ही लिया तो बहुत बड़ी गलती नहीं की, वह जिज्ञासावश उस पहिया कुर्सी के बारे में जानना चाहती थी। अब इसके अंदर तीसरा प्रश्न है, क्या तुम्हें भी कोई काम करने से या कोई बात करने से मना किया, कहने से मना किया जाता है? कौन मना करता है, कब मना करता है? तो बच्चों इसका उत्तर आप लोग खुद से लिखेंगे, स्वयं से बनाकर लिखेंगे कि आपको कोई काम करने के लिए, कौन सा काम करने के लिए मना किया जाता है, कौन मना करता है, कब मना करता है। तो ये उत्तर आप लोग खुद से लिखेंगे। अब हम लोग अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मैं भी, जैसा कि हेडिंग है, मैं भी कुछ कर सकती हूँ। तो प्रश्न है, यदि सुनीता तुम्हारी पाठशाला में आए तो उसे किन किन कामों में परेशानी आएगी? जैसा कि आप लोग जानते हैं सुनीता चल फिर नहीं सकती थी, तो प्रश्न है कि अगर वो हमारी, तुम्हारी पाठशाला में आए तो उसे किन किन कामों में परेशानी आएगी? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, कक्षा में प्रवेश करने के लिए सीढ़ियाँ चढ़ने में और कक्षा से बाहर आने के लिए सीढ़ियों से उतरने में, अपनी कक्षा के बच्चों के साथ खेलने में उसको परेशानी आएगी। अब दूसरा प्रश्न है, उसे यह परेशानी ना हो इसके लिए अपनी पाठशाला में क्या तुम कुछ बदलाव सुझा सकती हो? यानी कि उसको चढ़ने उतरने में कोई परेशानी नहीं, तो इसके लिए क्या उपाय हो सकता है? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, पाठशाला में रैंप होने चाहिए, एक सहायक की नियुक्ति होनी चाहिए जिसका काम सुनीता जैसे बच्चों की मदद करना, यानी कि वो सुनीता जैसे बच्चों को ऊपर चढ़ाने उतारने में मदद करता। अब हम लोग अगला प्रश्न देखेंगे, कहानी से आगे, जैसा कि हेडिंग है।
सुनीता ने कहा, मैं पैरों से चल ही नहीं सकती। तो इसके अंदर प्रश्न है, सुनीता अपने पैरों से चल फिर नहीं सकती। तुमने पिछले साल पर्यावरण अध्ययन की किताब आसपास में रवि भैया के बारे में पढ़ा होगा। रवि भैया देख नहीं सकते, फिर वे किताबें, फिर वे किताबें पढ़ लेते हैं। तो इसके अंदर प्रश्न है, वे किस तरह की किताबें पढ़ सकते हैं? तो इसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, वे ब्रेल लिपि से लिखी किताबें, ब्रेल लिपि में लिखी किताबें पढ़ सकते हैं, जो अंधे व्यक्तियों के लिए लिखी जाती है, जिसे छू के लोग पढ़ सकते हैं। दूसरा प्रश्न है, उस तरह की किताबों के बारे बारे में सबसे पहले किसने सोचा? तो इसका उत्तर हमने लिखे, हम लिखेंगे, उस तरह की किताबों के बारे में सबसे पहले लुई ब्रेल ने सोचा। आस पास में कुछ ऐसे लोगों के बारे में भी बात की गई है जो सुन सुन बोल नहीं सकते। क्या तुम ऐसे बच्चों को जानते हो जो सुन बोल नहीं सकता? तो उत्तर इसका लिखेंगे, हाँ, मेरे पड़ोस में एक लड़का है, उसका नाम रवि है, वह सुन बोल नहीं सकता। तुम उसे किस तरह से अपनी बात समझाते हो? तो उसका उत्तर हम लोग लिखेंगे, मैं उसे हाथों और चेहरे के इशारों से अपनी बात समझाता हूँ। तो जैसा कि आपने ये प्रश्न उत्तर समझा समझा, पढ़ा, अब आप लोगों को इन प्रश्न उत्तर को कॉपी में लिखना है और उसको याद भी करना है।